नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। आप सबों के सुख, शांति और समृद्धि की मैं ईश्वर से कामना करता हूं। प्रत्येक दिन की तरह उपस्थित हूं आज फिर से एक जबरदस्त स्टॉक के साथ। ये स्टॉक अपने आप में कई मायनों में यूनिक है। इस स्टॉक का नाम बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन अगर आप इस स्टॉक के बारे में जानेंगे तो आपको पता चलेगा ये एक गुप्त खजाना है, गुप्त खजाना। और इतनी सारी खूबियां एक स्टॉक में और इतना अनजान, ये कुछ ऐसा ही है कि कोई एक बहुत बड़ा योगी, कोई बहुत बड़ा महात्मा किसी जंगल में बैठा एक गुफा में साधना कर रहा हो, लोगों की, लोगों को उसकी जानकारी नहीं हो, लेकिन जिस दिन लोगों को जानकारी होती है उस दिन उस महात्मा का जीना दूभर हो जाता है। लोग इस तरह उनके आसपास मंडराने लगते हैं और इतनी भीड़ इकट्ठी हो जाती है। आप देखते होंगे कि कई सारे स्टॉक्स बिल्कुल नहीं चलते, बिल्कुल नहीं चलते, बहुत अच्छा fundamentals है फिर भी नहीं चलते, लेकिन एक दिन आखिरकार उनमें एक बहुत बड़ा विस्फोट होता है। जब होता है तो कंटिन्यूअस चार चार पाँच पाँच दिन बीस बीस परसेंट का सर्किट लगता है। अभी हाल में ही इसका एग्जाम्पल है IIFL। करीब करीब सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक चलना शुरू किया और ढाई सौ से ऊपर पहुंच गया इसका रेट, जो बहुत अंडर वैल्यूड लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त fundamentals वाले जो स्टॉक्स होते हैं, जब उनमें विस्फोट होता है तो इसी तरह IIFL की तरह विस्फोट होता है। आप लोगों को याद होगा मैंने FACT आप लोगों को रिकमेंड किया था, मैंने रिकमेंड किया था इसको 52 रुपीज़ पर, और यहाँ से चलते हुए लगभग 115 रुपया ये क्रॉस कर चुका है और यहाँ पर आपको 125% के आसपास इसने गेन दे दिया है। FACT में एक खूबी थी, क्या खूबी थी? FACT का पी बहुत लो था, बहुत ही लो था। मैं भी सरप्राइज था कि इतने लो पी पर ये कैसे काम कर रहा है, जबकि सेक्टर का पी बहुत हाई है और fundamentals FACT के बहुत ही जबरदस्त हैं। सेल्स ग्रोथ को उठाकर देखिए, इसके प्रॉफिट ग्रोथ को उठाकर देखिए, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को देखिए, हर जगह जबरदस्त है। तो फिर लो पी पर काम क्यों कर रहा था? तो लोगों की नजर नहीं थी। ये छुपा हुआ महात्मा था, गुफा में बैठा हुआ, लेकिन जब नजर पड़ी तो FACT में विस्फोट हो गया और FACT दो चार दिन पांच दिनों के अंदर ही लगभग डबल के आसपास चला आया और अभी भी वहां से बढ़ने के ही मुद्रा में है। अभी शायद और बढ़ेगा, लेकिन अभी थोड़ा कंसोलिडेट करेगा क्योंकि अभी ऑलरेडी बहुत चल चुका है, तो इसमें कंसोलिडेशन आना तय है। देखिए, ये परिचय मैंने आप लोगों को इसलिए दिया क्योंकि स्टॉक चुपचाप औंधे मुंह पड़ा होता है तो उसकी तरफ कोई नहीं देखता, लेकिन जिस दिन अपर सर्किट्स लगने शुरू होते हैं लोग बाग इस तरह से उस पर टूट पड़ते हैं, मानो कि अब उसको छोड़कर कोई दूसरा Stock market में नहीं है। तो ऐसा ही एक स्टॉक के बारे में आज आप लोगों को बताऊंगा और वो स्टॉक है, आपको नाम बताया देता हूं मैं, ये स्टॉक है KILPEST। सिंपली वॉल स्ट्रीट एक बढ़िया साइट है, काफी बेहतरीन इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड कराता है किसी भी स्टॉक के बारे में। KILPEST India Limited, an agriculture based company, manufactures and sells pesticides and other agrochemical products in India. यानी कि एग्रीकल्चर बेस्ड जो पेस्टिसाइड्स वगैरह होती हैं उनका ही मैन्युफैक्चर करती है।
Its chemical products include, जो केमिकल प्रोडक्ट ये बनाती है क्या क्या बनाती है देखिए, इंसेक्टिसाइड कीड़े मारने की दवा, एंटीबैक्टीरियल जो फसलों पे बैक्टीरिया अटैक करते हैं उनको मारने की दवा, फंगीसाइड्स जो फंगस अटैक करते हैं फसलों पे उनको मारने की दवा, हर्बिसाइड्स और वीडीसाइड्स, छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं जो आ, मिट्टी का न्यूट्रिशन खा जाते हैं और आ, फसलों को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, तो ऐसे हर्बिसाइड्स और वीडीसाइड्स को भी मारने के लिए या उनको खत्म करने के लिए केमिकल्स बनाती है। And public health products comprise biopesticides, biofungicides, biofertilizers, bionematicides and health and hygiene related products, micro fertilizers, plant growth stimulants. देखिए यहाँ तक जो कुछ भी आप देख रहे हैं ना, ये फसलों के बेहतरी के लिए और उनके उनको नुकसान पहुंचाने वाले जो तत्व हैं, एलिमेंट्स हैं, उनको ख़त्म करने के लिए, प्लांट को न्यूट्रिशन पहुंचाने के लिए जो फर्टिलाइजर्स होते हैं और प्लांट ग्रोथ स्टिमुलेंट्स होते हैं, इन तमाम चीज़ों का ये प्रोडक्शन करती है, मैन्युफैक्चर करती है। उसके अलावा company also exports its products to Bangladesh and Afghanistan. तो बांग्लादेश और अफगानिस्तान को भी एक्सपोर्ट करती है। In addition it offers a range of diagnostic kits for various diseases ranging from infectious disease to oncology. Company was founded in 1972 in Bhopal, India. अब देखिए इस सारा गेम जो है ये पहले एग्रीकल्चर बेस्ड कंपनी अब तक थी, लेकिन अभी हाल में 2010 के आसपास इसने एक अपना सब्सिडियरी ओपन की। एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट कंपनी है जो बायोमोलिक्यूल्स को रिसर्च करती है, बायोमोलिक्यूल्स। और इस कंपनी के आने के बाद KILPEST का जो पूरा का पूरा आउटलुक था, जो पूरा होराइजन है, वो बदल गया है, क्योंकि इसके बाद ये जो जो सब्सिडियरी कंपनी है जिसका नाम मैं अभी बताऊंगा, उसने ऐसे ऐसे जबरदस्त बायोमोलिक्यूल्स की खोज की है, टेस्ट किट्स बनाए हैं। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात बताऊं मैं आपको, कोविड दस्तक दे रहा था इंडिया में, तो इससे पहले कि हम उसको रिस्पॉन्ड करते ठीक से, इसने अपना ऑलरेडी कोविड का किट बना डाला था। ये नंबर वन था कोविड का किट बनाने वाला इंडिया में, और उसी के किट के सेल की बदौलत इसने जोरदार कमाई की है पिछले एक साल में। हाँ, इस कंपनी को सिर्फ इस तरह से देखने की जरूरत नहीं है कि इसने इस साल कमाई की है बहुत जबरदस्त क्योंकि कोविड में इसने एक किट बना लिया। नहीं, इसने और भी कई सारे किट्स बनाए हैं और पाथ ब्रेकिंग काम किया है, जबरदस्त बायोमोलिक्यूल्स बनाए हैं, जबरदस्त रिसर्च किया है, प्रेसिडेंट अवार्ड मिल चुका है इसको। सब कुछ दिखाऊंगा आपको, बने रहिए वीडियो के साथ, वीडियो को भगाकर मत देखिएगा, फायदा नहीं होगा। सबसे पहले इसका प्राइस देख लीजिए, टू एटी सेवन रुपीज के आसपास है, और जो इसका मार्केट कैप है वो 215 करोड़ के आसपास है। फेस वैल्यू टेन रुपीज है और पी इसका 107 दिखा रहा है, पीबी 9.69 दिखा रहा है, आरओई 9.04 दिखा रहा है। पीई जो है इसका 107 दिखाना ये गलत है, ये एक्चुअली काफ़ी पुराना एवरेज है, बीएसई ने इसको अपडेट नहीं किया है। ये पी आज के डेट में सिर्फ टू के आसपास है, सिर्फ टू के आसपास। सेक्टर का पी कितना है? सेक्टर का पी सत्ताईस के आसपास है। मतलब आप देखकर दंग रह जाएंगे कि ये स्टॉक इस अपने पीई के हिसाब से अगर देखा जाए one by thirteen times less PE है इसका सेक्टर के मुकाबले। इसमें इंडस्ट्री देखिए, इंडस्ट्री में एग्रोकेमिकल लिख के इसने छोड़ा हुआ है, लेकिन दरअसल अब ये सिर्फ एग्रोकेमिकल नहीं है, ये डायग्नोस्टिक्स में जोरदार अपना एंट्री मार चुका है। और इसका जो मेजर रेवेन्यू है आज के डेट में वो एग्रोकेमिकल से नहीं, डायग्नोस्टिक्स से आता है, जो मैंने बताया आपको कि कई सारे डिजीज़ के लिए जोरदार रिसर्च करके बायोमोलिक्यूल्स बनाया, टेस्ट किट्स बना दिया, और इसलिए उन तमाम किट्स को बेच के इसके पास इसका मुनाफा जोरदार ढंग से बढ़ रहा है और सेल भी ज़बरदस्त ढंग से ग्रो कर रहा है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसका रिजल्ट पिछले दो क्वार्टर का। KILPEST India reported outstanding financial performance in December 20। Score has fallen to 40 from 51 in the last three months. यानी कि इसके पिछले क्वार्टर में इसका रैंकिंग 50 था और वहां से अभी ये घटा है थोड़ा सा और घट के 40 पर आया है और अभी भी ये आउटस्टैंडिंग ही है। मैं आपको बता दूं, ये मार्केट मोजो बीएसई के साइट पर जो रिजल्ट का रैंकिंग देता है, रैंकिंग अगर उसका 30 है तो वो आउटस्टैंडिंग माना जाता है। ऑलरेडी इसका न्यूमेरिकल रैंकिंग 50 था, यानी कि आउटस्टैंडिंग में भी बहुत जोरदार आउटस्टैंडिंग अगर कुछ बोला जाए इस तरह से, अगर कुछ दिया जाए इसका रैंकिंग तो। और फिर अभी गिरा भी है तो भी 40, यानी कि हाथी मरा भी तो 9 लाख का। मैं आपको लेकर आया हूं इस समय स्टॉकेज पर, जहां पर आपको मैं इसके डिलीवरी पोजीशंस दिखाने वाला हूं। और जब आपको पता है कि जब डिलीवरी पोजीशंस बहुत ज़बरदस्त होती हैं तो स्टॉक में एक बहुत बड़ा विस्फोट डेफिनेटली आता है। जनवरी सेवन 72.5 परसेंट, तो मैं इसको 73 बोल रहा हूं, तो 73, 71, 77, 61, 75, 81 परसेंट, 70 परसेंट, 73 परसेंट। जनवरी 18 से लेकर जनवरी 28 तक का डाटा है यहाँ पर। 74, 67, 73, 78, 83, 79, 67, 62, 76, 78, 61, 77, 60, 59, 74, 89। आप, आपने कहीं भी हार्डली 70 से नीचे कहीं दिख रहा है। ये सारे के सारे जो डिलीवरी पोजीशंस हैं वो 70 से ऊपर हैं और आज से नहीं है, पिछले तीन महीने से चल रहा है ये कारोबार। फरवरी 10 को 83 परसेंट, 78, 67, 78, 79, 83, 71, 76। अब मैं थोड़ा मार्च में आता हूँ, 66, 72। मैं आप लोगों को इनकरेज करूंगा कि खुद भी जाकर देखिएगा इसको स्टॉकेज पर। आ, मार्च वन को 66, 2 को आ, 72, फिर 76, 81, 78, 68 percent, 87 percent, 80 percent, 76 percent, 93 percent, 82 percent, 88 percent, sixty 87%, 80.3%। इतना जोरदार डिलीवरी KILPEST में आया, इतना जोरदार। और मुझे लगता है कि इस समय KILPEST में एक बहुत ही जोरदार अपॉर्चुनिटी है। देखिए इसका बुक वैल्यू 144 है और इस समय मिल कितने पर रहा है आपको? लगभग 280 के आसपास मिल रहा है। प्राइस टू बुक वैल्यू 1.99 और इंडस्ट्री पी देखिए 27.66 है, KILPEST का पी 2.26 है। अगर आप देखेंगे 13 गुना कम है, one by thirteenth of sector PE है, समझ रहे हैं? तो इतने लो पीई पर कोई स्टॉक काम नहीं करता जब तक कि बहुत ही गया गुजरा ना हो। और ये स्टॉक तो ऐसा है जिसने मिसालें खड़ी की हैं और इसमें गया गुजरा होने की तो बात ही नहीं है। ये तो आने वाले समय में स्टैंडर्ड सेट करने वाला है, मानक सेट करने वाला है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में। यहाँ पर इंट्रोडक्शन देखिए, KILPEST India's leading agri biotech company है ना। एनुअल रिपोर्ट 2020 पर मैं आपको लेकर आया हूं। एक तो आईएसओ सर्टिफाइड कंपनी है नंबर वन, एग्रोकेमिकल्स में काम करती है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काम करती है, रिसर्च्ड बायो प्रोडक्ट्स में काम करती है और मॉलिक्यूलर एंजाइम्स में काम करती है, मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक्स डायग्नोस्टिक किट्स में काम करती है और कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च में भी काम करती है। कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च का मतलब होता है कि बड़ी-बड़ी कंपनियां जो विदेशी कंपनियां हैं वो रिसर्च के लिए इसको फंड देती है और कहती है कि तुम रिसर्च करो और फिर उसका भले ही कॉपीराइट उसका होगा क्योंकि वो फंड कर रही है, लेकिन रिसर्च का जो है काम इसको मिलता है और इसमें, इसमें भी एक बढ़िया कमाई होती है। देखिए आपके सामने ये फाइनेंशियल हाईलाइट्स आ गया है कंसोलिडेटेड एफ वाई ट्वेंटी का। 2019 के मुकाबले रेवेन्यू 24% बढ़ा है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स 44% बढ़ा है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 46% बढ़ा है और ईपीएस 24.94% बढ़ा है, यानी कि 25% आप मान सकते हैं। तो इतना जबरदस्त ग्रोथ 19 के मुकाबले 20 में करके दिया है। और 20 में ही मैंने पिछले दो क्वार्टर का Q3 और Q2 का रिजल्ट तो आपको दिखा ही चुका हूं। बढ़िया परफॉर्मेंस ये पहले से करती आ रही है कि 2020 में और भी ज्यादा बढ़िया परफॉर्म किया है। यहाँ देखिए किन किन क्षेत्रों में काम करती है। ऑन्कोलॉजी, ऑन्कोलॉजी मतलब कैंसर से रिलेटेड जो किट्स वगैरह होती हैं, दवाएं होती हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं। इन्फेक्शस डिजीज में काम करती है, जैसे कोविड नाइन्टीन, वुमेन्स हेल्थ में भी काम करती है, ह्यूमन जेनेटिक्स में काम करती है, पब्लिक हेल्थ में भी काम करती है। Three B black bio biotech, बड़ा नाम है थोड़ा, three B black bio biotech F Y twenty का ये सारा फाइनेंशियल हाईलाइट है। रेवेन्यू ग्रो किया 37% से 2019 के मुकाबले और एबिटा जो है ये 44% का ग्रोथ है एबिटा में। और पीबीटी देखिए ये इसने इसमें भी 45% के आसपास का ग्रोथ है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इसमें 47% का ग्रोथ है। देख रहे हैं इसके फाइनेंशियल रिपोर्ट में पेज नंबर 18 है ये, तो आपको ये, ये इंफॉर्मेशन थ्री बी के लिए मिलेगी। 2017-18 में सेल्स 765 लाख, और 2018-19 में 1118 लाख और 2019-20 में 1536 लाख, यानी कि 15 करोड़ है ये दरअसल, ये 7.65 करोड़ है और वहां से बढ़कर ये हो गया है 15.36 करोड़। तो यहां से लगभग डबल हो गया है। देख रहे हैं, दो ही साल के अंदर सेल्स डबल हो गया है। उसी तरह प्रॉफिट देखिए, पैट 290, 17-18 में लगभग 290 लैक्स था और यहां से लगभग 250% का इंक्रीज है इसमें रफली। आपको पता है कि चूंकि कोविड था तो कोविड में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस तो किसी कंपनी ने नहीं किया था क्योंकि वहां पर काफ़ी सारा लॉकडाउन वगैरह हो गया था। लेकिन आपको पता है कि फार्मास्यूटिकल कंपनियों की इस समय बहुत ज़रूरत थी, उनका प्रॉफिट वगैरह भी काफ़ी जोरदार ढंग से ग्रो हुआ। तो देखिए यहाँ पर परफॉर्मेंस ऑफ सब्सिडी, कोविड आ गया था मार्च के आसपास। देखिए अप्रैल 2 को ही, यानी कि अभी कोविड ने दस्तक दिया और इसने फटाक से कोविड 19 का किट बना डाला। इतना क्विक रिस्पॉन्स बहुत ही एफिशिएंट जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं सिर्फ वही कर सकते हैं। तो इस बात से आप, आपको ये पता चल गया होगा कि इतने छोटे समय में इतना क्विक रिस्पॉन्स करना ये साधारण बात नहीं है। देखिए three B black bio biotech India limited subsidiary of KILPEST developed real time PCR detection kit for SARS COVID nineteen. क्या आपने टेस्ट किया और फटाक से पता चल गया कि ये कोरोना ही है। तो इस तरह का किट इसने डेवलप किया। Kit has been given ICMR approval for use on patient samples. तो आईसीएमआर का अप्रूवल भी मिल गया कि इस किट को जोरदार बेचा है KILPEST ने और जोरदार कमाई भी की है। It works on any of the available real time PCR instrument available with the labs. अप्रैल में इसने बना लिया था और 2020 को यूएस से भी इसको अप्रूवल मिल गया, जो कि इसके एसोसिएट वहां पर जो है यूएस में दूसरी कंपनी, उनके थ्रू इसका अप्रूवल मिला। और उसके बाद देखिए with this three B black bio biotech India became first ever Indian molecular diagnostic company. पहली कंपनी बन गई जिसको कि यूएस एफडीए का अप्रूवल मिला इस किट के लिए। Specially at times when more and more reliable test is the need of the hour for India. ये तो आप अप्रिशिएट करेंगे कि जब कोविड आया था तो कितना भयंकर इसका डर चारों तरफ फैला था और उस समय नीड था कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा किट्स अवेलेबल कराए जाएं, लोगों की जान बचाई जा सके। और फिर ये मेक इन इंडिया वाला जो विजन है प्राइम मिनिस्टर का, उसके भी बिल्कुल माकूल है। On May 11, 2018, Bhopal, Honourable President of India Shri Ramnath Kovind gave National Award for commercializing indigenous technologies had been declared as the winner of National Award 2018, National Award 2018 under MSME category. Micro size, small और मीडियम इंटरप्राइजेस जो हैं उनके लिए एक ज़बरदस्त इस पर्टिकुलर कैंसर के लिए थ्री बी ने एक किट बनाया और ये किट जो है on W H O international standards पे बनाया, यानी कि जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है बिल्कुल उसके पैमाने पर खरा उतरा और इसके लिए इसको 2018 में नेशनल अवार्ड मिल चुका है। स्वाइन फ्लू का वनली किट जो है, सिंगल एक ही किट बना और वो इसी ने डेवलप किया, नंबर वन। और दूसरा ट्यूबरकुलोसिस के लिए भी इसने एक ज़बरदस्त किट बनाया और वो भी काफ़ी जाना माना किट है। तो आपको मैंने चार पांच तो मैंने आपको बताया कि कैंसर का किट डेवलप किया, कोविड का किट डेवलप किया, स्वाइन फ्लू का एक आज तक भारत में इसी का किट चलता है, इसके अलावा कोई किट ही नहीं है। टीबी का किट इसने डेवलप किया। लाइफ चार्ट पर देखने में अक्सर जो है हमें परेशानी होती है क्योंकि कहीं बहुत बड़ा कहीं बहुत छोटा इस तरह का देखने को मिलता है। यहाँ देखिए नाइन्टी रुपीज़ के पास काफ़ी दिनों कंसोलिडेट किया और 2020 आते ही जैसे ही ये पेंडेमिक आया कोविड, तो इसने ग्रो करना शुरू किया और देखिए किस तरह से ग्रो किया है। शायद इसमें इंसाइडर्स को पता था कि ये जल्दी ही किट डेवलप कर लेगा और किट पे काम हो रहा था, तो नाइन्टी रुपीज़ से बढ़कर ये लगभग सीधा 525 के रेट प्राइस पर चला गया। आप इसको ध्यानपूर्वक देखिएगा जाकर अपने चार्ट पर, ये सारे अपर सर्किट्स हैं, सारे अपर सर्किट्स हैं, ये सारे अपर सर्किट्स चल रहे हैं, देख रहे हैं। और फिर वहां से लोअर सर्किट चलते चलते लगभग टू हंड्रेड सेवेंटी के आसपास ये आ गया था गिरते हुए। और फिर अपर हमेशा या तो ये अपर सर्किट में दिखेगा या आपको लोअर सर्किट में दिखेगा जनरली। अभी कुछ दिनों से कंसोलिडेट करते हुए देखिए इस समय ये 287 के प्राइस पर आपको मिल रहा है। और यहाँ पर जो ये 270 का जो लेवल है या 275 का, ये इसका बड़ा ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। यहाँ से कई बार बाउंस बैक किया है और इवन इससे ऊपर भी बाउंस बैक कर गया है। देखिए पहली बार बाउंस बैक किया यहाँ पे, फिर दूसरी बार बाउंस बैक किया यहाँ पे, तीसरी बार बाउंस बैक किया यहाँ पे। लेकिन अभी हाल में इसमें जो घटना घटी है कि इसने उस लेवल को, उस लेवल से थोड़ा नीचे आके ये यहाँ पर ट्रेड किया है और यहाँ पर ट्रेड किया है, जो कि रफली 270 के आसपास ही है, लेकिन पहले का लेवल थोड़ा सा टूटा है ये। अब यहाँ से क्या हो सकता है, तो यहाँ से या तो सीधा या बाउंस बैक कर सकता है, क्योंकि तेजी बहुत ज़बरदस्त रही है तो यहाँ से थोड़ा और भी फॉल कर सकता है। तो अगर फॉल करेगा भी तो मुझे लगता है मार्केट गिरे, वर्स्ट केस सिनेरियो हो जाए तो भी अगर फॉल करता है तो मुझे लगता है अपने इस लेवल को तो डेफिनेटली नहीं तोड़ने वाला है। और ये लेवल है 200 का। मैंने आपको बताया कि इसका पीई जो है सेक्टर पीई के वन बाय थर्टीन्थ पे ट्रेड कर रहा है, यानी कि अगर सेक्टर पीई के बराबर इसका पीई हो तो इस समय जो प्राइस है इसका लगभग 287 के आसपास है। इसको 13 से मल्टीप्लाई करिए, इसका प्राइस एक्चुअली जो निकल के आता है यहाँ पर वो देख के आपको भी आश्चर्य होगा, लेकिन ये प्राइस लगभग 3000 के आसपास आता है। काफ़ी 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 अंडर वैल्यूड स्टॉक है। इस स्टॉक में एक विस्फोट आना बिल्कुल तय है। मुझे लगता है कि कल भी इसमें एक बड़ा विस्फोट आ सकता है। देखिए वन मंथ टू थ्री मंथ का टारगेट मैं आप लोगों को बता देता हूं।
अगर यहाँ से ये बाउंस बैक करता है तो इसका मिनिमम प्राइस 280 से मिनिमम बता रहा हूँ, ये बहुत कंजर्वेटिव फिगर बता रहा हूँ, ये 350 हो सकता है। और यहाँ से जो आपका गेन बनता है लगभग 25% के आसपास का गेन वन मंथ टू थ्री मंथ के लिए बनता है। टिकिंग ATOM BOMB है ये। तो अगर आप लोग इसमें धैर्य धारण करके इसको पाँच साल तक, फाइव ईयर तक का इसमें पैसा लगाकर भूल जाइए, यहाँ से इसका प्राइस नहीं नहीं तो टेन टाइम्स डेफिनेटली मल्टीप्लाई करेगा और इसका प्राइस कहीं आपको 2500 के आसपास तक दिखेगा। मैंने जो कुछ भी कहा है इसकी कोई गारंटी नहीं है और ना मैं बाइंग का रिकमेंडेशन देता हूँ। ये सब मैं आपके लिए एजुकेशन पर्पस के लिए वीडियो लाता हूँ। इसमें खुद भी थोड़ा रिसर्च करिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करिए तभी इसमें पोजीशन बनाइए। ये था हमारा आज का स्टॉक। इवन दो चार दिनों के अंदर भी इसमें विस्फोट हो सकता है। यहाँ पर सिर्फ पचास परसेंट ही पैसा लगाइएगा, पचास परसेंट इसके फॉल के लिए बचा कर रखिएगा। अगर ये फॉल करेगा तो 200 के आसपास इसमें फर्दर 50 परसेंट लगाइए। वैसे मुझे कम उम्मीद है कि यहाँ से और ज़्यादा फॉल होगी इसमें। मिलता हूँ आप लोगों से इसी तरह के एक जबरदस्त स्टॉक के साथ कल फिर से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।